तो देश तो आप देख सकते हो यह अभी केंदाबाद में बारिश टार्ट हो गई है और फिलाल में हूँ अंदर मेट्रो स्टेशन के नीचे हूँ तो बारिश चाहे कितनी भी हो या पानी के गड़े बरे हो और मुझे बिल्कुल भी वो टेंचन नहीं होता है कि यार गाड़ी उसमें फज्जाएगी ऐसा कुछ होगा क्यूंकि आप जानते हो के नेलो का ग्राउंड क्लियरंज जो है वो काफी अच्छा है और रियर विल ड् प्रकत नहीं होती है आसानी से जो है मुसमें से निकल जाते है अभी वो सकता है थोड़ा बहुत आपको वीडियो शेकिंग मिले हैं कि छोटे मोटे कटे हो जाते हैं यहां पर देखो जबर जस सच जंपाया है मैंने सोचा कि आपसे बात्चित भी कर लूँ और एक बार देती है इसे हम बारिश में भीगते नहीं है तो यह होता है किसी भी गाड़ी का कमाल और यह होता है छोटी गाड़ी का बड़ा कमाल कि जो आपको भीगने भी नहीं देती कहीं रूखने भी नहीं देती कहीं फसने भी नहीं देती अभी हम डारेक्ली चलते हमारे में जो सब्जेक्ट है टाइम है चेंज यानि अब समय बदल चुका है उसके उपर विस्तार से बात करेंगे तो बारिश का टाइम था तो मैंने सोचा आपको एक बार फ्रेंट व्यू दिखा दूँ अब आपको एक लिए यूजिवल में हूँ ने नो मैं और एक हाथ से फून मेरे हाथ में है और उसी आथ से मैं गाड़ी भी ड्राइव कर रहा हूं क्योंकि मैं बता चुका हूँ कि ये वन एंड ड्राइव कर रहे हैं तब इसको आसानी से चला सकते हो बिना रुकावट के त कि हम बात कर रहे थे वन तो मतलब पहले का टाइम एसा था कि लोग आपकि ट्राइवल करते थे बस से ट्राइन से आ और जिसके पास ज्यादा पैसा है वो ट्राइन से करता था क्रावट ओठी करेंच है क्योंकि पहले लोग इसलिए बस्ट्रेंड प्रीफर करते हैं सबसे पहले तो एक्सपेंस, क्योंकि उसमें एक्सपेंस इतना नहीं होता था, दूसरी बात सेफटी, कि सबका लोजिक ऐसा था कि अगर बाकी लोग भी अगर हमारे साथ है, अगर कुछ प्रॉब्लेम होता है, तो जो सबका होगा, वो हमारा होगा, अगर कुछ ऐसा भी तो बाकी लोग जो रहेंगे, वो हमें हेल्प करेंगे, उसकी वज़े से लोग बस ट्रेंज जएधा प्रिफर करते थे, और उनको सेफ भी लगता था, और पहले के टाइम पे ये सेफ भी दा, पर अभी का जो टाइम है, और अभी की जो जनरेशन है, उसको सेफटी तो ठी प्रिफर करते बाइरोड जर्नी, अगर अच्छी कासी इंकम है, तो बाइक आर जाएंगे, अगर एडवेंचर है, तो बाइक लेके जाएगा, बले पैसा हो, या कम हो, तो ये नॉर्मली चीजे हो गई, कि लोग पहले जो प्रिफर करते थे ट्रांस्पोर्टेशन में, और पहले बताया, और अगर और स्विस में जाना है, तो प्लेइन यूज करते थे, अभी का टाइम ऐसा हो गया है, और डेवलोप्मेंट भी इतना हो चुका है, कि लोग पाइक पे भी अधर कंट्री में जा चुके, अधर स्टेट में भी जाते है, बाइक आर भी जाते है, तो लोगों के अंदर रोर ट्रिप का जो भूत सवार है ना वो कमाल का है ताज कल कोई नहीं देखता है कि भी मुझे बस ट्रेंज से जाना है लोग डायरेक्ली भोलते है कि भी छोड़ो ना हुए कौन दक्कम दुक्की में जाएगा या बस के लिए दो गंटे कड़ा रहेग या ट्रेंट टाइम से लिए या नहीं है वो सिधा बाइक है तो बाइक का सेल मारेगा या किक मारेगा गाड़ी है तो गाड़ी का सेल मारेगा और सिधा गाड़ी लेकर निकल जाएगा आज कल किसी के पास उतना टाइम नहीं है कि वेट करें ट्रेंड के लिए बस के लिए जो भी उनके पास वीकल है वो लेके निकल जाते है और अभी इतना सेफ हो गया है कि रोड की कंडिशन आप अगर एक स्टेट से बुसरे स्टेट जाना है तो काफी सारी फैसिलिटी मिल जाती है रिस्टोरेंट बहुत सारे हो गए है लोग भी काफी सारे हैल्प करते हैं प्ल लोरो चुकी है जिसकी वज़े से लोग बाय रोड जर्नी ज्यादा प्रिफर करते हैं एक बार फिर से मैं आपको फ्रंट व्यू ले चलता हूं और बात्चित कंटीन्यू करेंगे तो हलकी हलकी बारिश हो रही है इतनी भी खास नहीं है तो हम जा भी रहे हैं और बात्चि बता चुकाँ कि अगर मैं अकेला हूं तो मैं पाइक लेके जाओंगा अगर सब लोगे तो गाड़ी लेके जाओंगा क्योंकि अगर मैं कॉस्ट वाइस केल्कुलेट करूं बाकी सब का और मिला के तो मेरा कॉस्ट उतना ही आएगा जितना मैं अगर परस्नली वीकल लेके जाता हूँ अगर मुझे सेम एक्सपेंस करना है तो फिर मैं क्यों फालतू में वह भीडबार के चक्कर में पड़ू या लाइन में खड़ा रहूं वेटिंग के लिए और उपर से लगेज को कैरी करना उसको उचक उचक के जाओ तो यह सब जंजक में भी कोई पढ़ना नही चलता है और सड़के इतनी अच्छी हो चुकी है फैसे लिटी इतनी सारी मिलती है पैट्रोंप रेश्टोरंट सर्वीसीस जो पहले नहीं था तो अभी काफी सारी चीजे बदल चुकी है डालप हो चुका है तो उसकी विज़े से लोग पाई रोड ही प्रिफर करते है कि ज और पहले का टाइम मैंने आपको डिसकस है तो अभी टाइम चेंज हो चुका है तो उसकी सबसे हमें भी चेंज होना बहुत जरूरी है अगर आज भी हम वही पुरानी सिच्वेशन में चाहते है या उसी तरह से हम सोचते है तो जीवन में कभी आगए नहीं निकल पाएंग जो आपके लास्ट शोल तक वो चलता ही रहेगा मनने के बाद भी एक्सपेंसी ही है उसके पीछे की जो सारी प्रोसेस करता है तो उससे बैटर है कि जो जिनगी आपको एक बार मिलिये इंसान की उसमें आप जितना हो सको उतना जीलो पैसे के बारे में इतना मत सोचो क्यू है तो आज का वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करते है ना तो वाई एंड करते है वीडियो को ऐसे बात्चीत करते हैं तिल देन से यो बाए बाए